Welcome to Naitik Academy. चलो फिर आज आपके सामने है quadratic equations. अब ये quadratic equations क्या है, ये 10th का चैप्टर। सो 10th के चैप्टर में हम देखते हैं कि quadratic equation, how to form quadratic equation, how to form a b c, the value of a b c. चलो सो आज हम देखेंगे एग्जैक्ट quadratic equation क्या है। सिंपल लैंग्वेज में एक डेफिनेशन है आपके सामने, the equation involving one variable. हम उसको अलग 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 पार्ट करके देखेंगे, ठीक है। The equation involving one variable मतलब जो equation में वन वेरिएबल मौजूद होता है and having two as the maximum index, जिसका इंडेक्स मैक्सिमम 2 होता है। अब आपके मन में ये आया हो गया कि इंडेक्स क्या है, what is the index? Index में डिग्री रहती है, जिसकी डिग्री मैक्सिमम 2 चाहिए, ऐसे equation को हम quadratic equation बोलते हैं। दो कंडीशन है, उसमें वन वेरिएबल चाहिए और सेकंड वाला भी देखो, उसमें वन वेरिएबल चाहिए, a x square plus b x plus c. इसमें वेरिएबल क्या है, एक्स वाई जेड, ये वेरिएबल हो गए। चलो एक्स एक्स, उसमें वाई है क्या? नहीं है, वन वेरिएबल है, ओनली एक्स और एक्स ही। अगर एक्स यूज किया है तो बाद में भी एक्स आया है, अगर वाई यूज करते हो तो सेकंड भी वाई आ जाएगा, अगर जेड यूज करते हो तो थर्ड भी जेड आ जाएगा। मतलब एक ही equation में ओनली वन वेरिएबल प्रेजेंट है। और सेकंड थिंग क्या रहती है, उसकी डिग्री, मैक्सिमम इंडेक्स कितना चाहिए, 2 चाहिए, मतलब डिग्री 2 चाहिए। ओके, अभी ये तो कंफर्म हो गया कि इसको हम quadratic equation कहते हैं। जैसे कि हमने एग्जांपल्स देखते हैं, चलो for example x square minus 4x plus 5 equals to 0। अभी आपके मन में ये भी सवाल आया होगा कि ये माइनस है, हमने तो प्लस को बोला है, इसको हम लिखते वक्त ऐसे भी लिख सकते हैं। अभी ये देखो, मैं आपके सामने यही एग्जाम्पल को अलग तरीके से लिखती हूँ, जैसे आपको चाहिए, जैसे हमने बोला है, क्योंकि स्टैंडर्ड equation क्या है, a x square plus b x plus c. ये देखो, a x square plus b x plus c is equal to 0। ये स्टैंडर्ड equation हो गया quadratic equation का। ओके, अभी ये ए बी सी क्या है, a is a coefficient of x, b is a coefficient of x, c is a constant term, मतलब a b c any real number है। ओके, अभी देखो ये तो हो गया स्टैंडर्ड फॉर्म, इसको बोलते हैं standard form of quadratic equation. अभी मैंने बोला है कि ये भी equation quadratic equation है, कैसे है? अभी ये देखो, अगर मैंने x square को x square लिखा है, -4 को लिखते वक्त मैं क्या कर रही हूँ, मेरा ऐसा है, मेरा प्लस है, दोनों भी प्लस है, मेरा x square ये हो गया, ये -4 को मैं क्या करती हूँ, ब्रैकेट में डाल देती हूँ और ये x हो गया, ये कांस्टेंट टर्म तो एज it is हो गया। लिखते वक्त मैंने देखो क्या किया है, x square का x square as it is लिखा है, ये सिर्फ -4 मैंने ब्रैकेट में लिया और मेरा जो फॉर्मूला है प्लस का वो ही मैंने सिर्फ रिपीट किया है। एक्स स्क्वायर मतलब a x square plus का प्लस लिखा, b की b x plus c is equal to 0। मैंने क्या किया, सिर्फ -4 को सेपरेट कर दिया, प्लस लिखा। इसका मीनिंग क्या होता है देखो, अभी फॉर्मूला मैंने अगली ही मतलब पिछला ही मेरा वीडियो था शायद में भी बेसिक मैथमेटिक्स का, उसमें बताया था मैंने, प्लस माइनस माइनस हो जाता है, मतलब यही equation आपको मिलता है। ओके, उसको मैंने सिर्फ अलग तरीके से लिखा इधर, प्लस माइनस माइनस हो जाता है। चलो प्लस लिखा। अभी इससे हमें पता चलता है, जैसे आपका नेक्स्ट equation है find the values of a b c, separate exercise इस पे दी है, तो हम कैसे निकालेंगे, चलो अभी कंपेयर करेंगे इसको इससे। चलो ये दो equation है, हम कंपेयर कर रहे हैं। एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट a है, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट कुछ नहीं है मतलब 1 होता है, सो a की वैल्यू 1 निकली। अब b का देखो, b की वैल्यू क्या है, b ये x का कोएफिशिएंट है, तो इधर क्या होगा, b क्या होगा, x का कोएफिशिएंट क्या है -4, तो मैंने -4 लिख दिया। क्या किया, सिर्फ a x square का कोएफिशिएंट a है, x square का कोएफिशिएंट 1 लिखा, b का क्या है, कोएफिशिएंट ऑफ x है, तो मैंने कोएफिशिएंट ऑफ x -4 लिखा, क्योंकि ये प्लस तो फॉर्मूले का प्लस है। ओके, नेक्स्ट वन, c की वैल्यू है 5, तो कांस्टेंट वैल्यू मैंने आज 5 लिख दी। अभी आपके मन में ये भी सवाल होगा कि x square -4 is equal to 0, ये quadratic equation है क्या? है ना, क्यों नहीं है? क्योंकि देखो अभी इसको अगर हम कंपेयर करेंगे a x square plus b x plus c is equal to 0, क्योंकि कंपेयर किससे करना है, standard formula of quadratic equation, ये है स्टैंडर्ड फॉर्मूला। अभी इसे कंपेयर करते वक्त कैसे करेंगे, देखो अभी इसको लिखते वक्त मैं क्या कर रही हूँ, एक्स स्क्वायर कुछ नहीं है, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट मतलब 1 होता है, ये भी हो गया। अभी b है क्या इधर, b बिल्कुल भी नहीं है, हम क्या करेंगे प्लस 0 bx लिख देंगे, because ये 0 b भी नहीं लिखा तो भी चलेगा क्योंकि इधर कुछ भी नहीं है। मैंने क्या किया है देखो, 1x square तो ऑलरेडी लिखा, b की वैल्यू ही नहीं है, x का कोएफिशिएंट मौजूद ही नहीं है, मैंने 0x लिख दिया। 0x की वैल्यू 0 होगी, मतलब कुछ भी नहीं है, इसलिए मैंने 0x लिख दिया। उसके बाद ये -4 मैंने plus of -4 is equal to 0 लिखा। अभी ऐसे क्यों लिखा है? क्योंकि मेरा जो फॉर्मूला है वो ax square plus bx plus c है, प्लस सी है, प्लस सी, प्लस सी है, इसलिए मैंने क्या किया, प्लस का प्लस लिख दिया, ये -4 को ब्रैकेट में डाल दिया -4। इसका मतलब क्या होता है, प्लस माइनस माइनस ही हो जाता है, मतलब जो equation है वो ही आ जाएगा। ओके, अभी देखो मेरी a की वैल्यू क्या है, x square का कोएफिशिएंट a है, इसलिए x square का कोएफिशिएंट 1 है। चलो b की वैल्यू क्या है, x के कोएफिशिएंट है, अभी इधर x का कोएफिशिएंट क्या है, 0 है, चलो मैंने 0 भी लिख दिया। अभी c की वैल्यू क्या है, c की वैल्यू है -4, वो तो क्लियरली दिख रहा है, मतलब आप इजी तरीके से a b c value find out कर सकते हैं और आपको समझ सकता है quadratic equation क्या है। कभी कभी आपको दिया जाता है quadratic equation y square equals to, मतलब हम y के फॉर्म में भी लिख सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं मैंने सिर्फ आपको x के दिया, y भी हो सकता है, z भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। चलो देखो अभी मैंने क्या किया, 5m square लिखा is equal to 7m minus 5। चलो अभी इसको quadratic equation कहेंगे क्या? यस कहेंगे, क्यों नहीं, क्योंकि मैक्सिमम इंडेक्स तो 2 है। चलो मैंने लिख दिया इसको 2 5m square. अब मेरा इक्वल टू के बाद में 7m है, अभी वो इधर आ जाएगा तो -7m हो जाएगा, क्योंकि मैंने पहले ही लेक्चर में आपको बताया था इक्वल टू के बाद में जो प्लस होता है वो इधर आके माइनस होता है, उधर अगर माइनस होगा तो इक्वल टू के इधर आने के बाद वो प्लस हो जाता है, इक्वल टू के बाद में डिवाइड होगा तो इक्वल टू के अंदर आने के बाद वो मल्टीप्लाई हो जाता है। मतलब ये ध्यान में रखो, प्लस माइनस हो जाएगा, माइनस प्लस हो जाएगा, डिवाइड मल्टीप्लाई हो जाएगा, मल्टीप्लाई डिवाइड हो जाएगा, मतलब अपोजिट होता है अगर बीच में इक्वल टू का साइन होगा तो। अभी देखो प्लस 7m था, मैंने -7m लिख दिया, वो साइड में -5 है, ये साइड में +5 हो जाएगा, is equal to 0। चलो आपका equation आपके फॉर्म में आ गया। ए अभी एक्स स्क्वायर लिखेंगे क्या नहीं, क्योंकि हमारा वेरिएबल तो m आ जाए, a m square plus b m plus c is equal to 0। तो आप क्लियरली लिख सकते हैं ए की वैल्यू 5 है, बी की वैल्यू -7 है, सी की वैल्यू 5 है। आप इजीली अभी फाइंड आउट कर सकते हैं value of A B C.
ओके, अब एक बार रिवाइज कर देते हो शॉर्ट में quadratic equation क्या होता है। उसमें ओनली वन वेरिएबल प्रेजेंट चाहिए, आप कौन सा भी यूज करो, एक्स करो, वाई करो, जेड करो, बट वन वेरिएबल प्रेजेंट चाहिए। दो वेरिएबल, जैसे कि फॉर एग्जांपल लीनियर equation ले गया, a x square plus b y plus c is equal to 0, ये हो गया लीनियर equation. ये quadratic equation नहीं है because इधर x भी प्रेजेंट है और y भी प्रेजेंट है, इसलिए दो वेरिएबल नहीं चाहिए, सिर्फ एक वेरिएबल चाहिए। इसलिए हमने क्या है इसको वन वेरिएबल प्रेजेंट चाहिए। और इंडेक्स कितना चाहिए, मैक्सिमम डिग्री कितनी चाहिए, 2। अगर 3 भी आया तो डायरेक्ट लिखना this is not a quadratic equation, degree हर बार वो 2 ही चाहिए। ओके, चलो ये quadratic equation की डेफिनेशन हो गई। अभी आपको एग्जांपल सॉल्व करते वक्त क्या करना है, हर बार स्टैंडर्ड equation से कंपेयर करके value of a b c find out करनी है। ए बी सी क्या है, एनी रियल नंबर की वैल्यू रहती है। ओके, उसमें ए रहता है वो कोएफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर रहता है, बी रहता है वो कोएफिशिएंट ऑफ एक्स रहता है, और c is a constant term, purely constant term रहता है। ठीक है, चलो फिर अगर आपको ऐसे ही quadratic equation की और वीडियो चाहिए, अगर और डीप में अगर आपको देखना है, सुनना है, आपको पढ़ाई करनी है उसमें, तो आप मेरा वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करना मत भूलना। क्यों सो फिर आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा, आपको अगर अच्छा लगता है तो आप लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। और अगर आपको ये Naitik Academy ज्वाइन करनी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दी है, उसमें एक फॉर्म रहता है, वो आपको फिलअप करना है। 24 आवर्स में आपको कॉल आ जाएगा, फिर आपका ज्वाइनिंग पक्का हो जाएगा। ठीक है, सो चलो बाय बाय, टेक केयर।